शनिवार को जनपत के जिला अस्पताल सहीत 72 बुथो पर 15,645 लोगों का टीका करण कराया गया जिसमें 18 से उपर के 6,273 तथा 45 साल के उपर के 9,372 नागरिकों का टीका करण किया गया कोविट का टीका लगवाने को लेकर जिला अस्पताल में लोगों को काफ़ी उत्सा में देखा गया जिला महिला अस्पताल में 45 साल के उपर के लोगों को कोविट शिल्ड और संक्रमर वाड में को वैक्सिन लगाया जा रहा है गुरकपुर न्यूस से बात करते हुए लोगों ने कहा कि कोरोना को मात देने में वैक्सिन काफी लाब दायक नजर आ रहा है इसलिए हम लोग लाइन लगा कर वैक्सिनेशन करवा रहे हैं जिसे भविश में सुरक्षित रहे हैं सेमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने लोगों से अपील किया कि अपना नंबर आने पर वैक्सिनेशन अवर्षे कराएं जिसे जिले को कोरोना से मुक्त कराया जा सके इस संबद में गुरगपुर न्यूस से बात करते हुए वैक्सिनेशन कराने आई स्वाती अगरवाल और शिवानी MMCMO डॉक्टर सुधाकर पांडे ने कहा बश्चराइबकूैं सब츠 माणे आई एक्लापुराई सके कराया जाना नेरीEnthstव मेरा नम स्वाती अगरवाल है, आकम पिसले संडे को हमने रजिस्ट्रेशन आउनलाइन करवाया था, मेरा घर दीवान दयारा में, मेरे घर में समने लगवाली है, किसी को कोई समस्या नहीं हुई है, गौर्वर्मेंट जो कर रहे हैं, आगे अच्छा है कि मोदी जी अच्छा ही करेंगा, पता ही नहीं चला कि कब लग गई, जी मेरा नाम शिवानी है, मैं गोरकपूर से सहारा सेट्स से आई हूँ, और मैंने पांच दिन पहले रेजिस्ट्रेशन कराया था, नहीं नहीं बिल्कुल दिक्कत नहीं हो रही, हम जैसे ही आया है, हम लोग को वैक्सिनेशन लग गई, अबी टीक है, आज हमारे 72 जगों पर ठीका करने चला है, तुसे जो जगों पर हमारे 18 प्लस की необходимо हो पर ठीका रहा है, घ्म Secondly, 31गों आघक करने टीका करें हो बिल्कूर के सब्सक्राइब करने आज रहा है और आज हम दसफा मेशार, कर गए कि आथारा प्लस में तो लोग काफी मात्रा में आ रहे हैं लेगिन पैटालिस प्लस में बगगों की अभी संख्या कम हो गई है तो हम आशा एनव को मोभलाइश कर रहा है कि गाओं-गाओं की एक इस त्यार कर रहे है कि उस हाग के गाओं में कितने पैटालिस प्लस के लोग हैं, उनकी एक लिष्ट तयार कर ले, एक सूची बना ले, उनके आधार कार्ट के साथ में हमारे केंद्रों पर ले आएं, जिससे कि उनको मोबिलाइस करके हम पीटाकन करा लिए.